जय हिंद साथियों। साथियों आज का जो क्लास होगा बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास होगा, SSC CGL CHSL MTS। साथियों संपूर्ण BIOLOGY PREVIOUS YEAR QUESTION रहेगा जो 2016 में पूछा गया सवाल है, टोटल सवाल को कवर करेंगे, ठीक है। तो आप लोग वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, दोस्तों को जरूर से जरूर शेयर कीजिएगा, ठीक है। जितना भी सवाल होगा 2016 से पूछा गया सवाल टोटल कंप्लीट करेंगे, ठीक है। बढ़ते हैं आगे सवाल की ओर, देखते हैं 2016 में किस प्रकार का सवाल पूछा गया साथियों, उसको देखते हैं, ठीक है। इसलिए आपको वीडियो स्किप ना करना है और वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल रहेगा साथियों 2016 के लिए। देखिए ध्यान से देखिए, यह जो चैप्टर देख रहे हैं साथियों ये पूरा 2016 का है, ठीक है, सीजीएल का। तो एग्जाम डेट भी दिया गया है, देखिए 27/8/2016, ठीक है, से लेके 11/9/2016 तक जो इसके बीच में जो एग्जाम लिया गया है, टोटल बायोलॉजी का सवाल जो इतना भी होगा उसको कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो वीडियो स्किप ना करना है, दोस्तों को ज़रूर से ज़रूर शेयर करना है और वीडियो अच्छा लगेगा तो सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक है। जैसे आज 2016 का जितना भी सवाल होगा इसको कवर करने के बाद कल मैं फिर जो आऊँगा वो 2015 का सवाल लेकर आऊँगा बायोलॉजी का, ठीक है। तो देखिए पहला सवाल की ओर बढ़ते हैं, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए, ठीक है। तो साथियों देखिए पहला सवाल 2016 में जो पूछा गया है वह क्या है। पहला सवाल है साथियों कि डॉट्स, डॉट्स नामक इलाज किस बीमारी के लिए किया जाता है। डॉट्स नामक जो बीमारी होता है उसका इलाज जो किया जाता है वह बीमारी जो होता है वह बीमारी के लिए क्या होता है। यह क्षय रोग के लिए होता है साथियों, क्षय रोग से डॉट्स नामक बीमारी का इलाज होता है, ठीक है। तो मेरा डी नंबर जो आंसर हो जाएगा वो मेरा डी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे सवाल की ओर बढ़ते साथियों, और सवाल आगे की ओर बढ़ने से पहले आपको बता दें कि टेलीग्राम में आप नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम में जुड़ जाइएगा, ठीक है। और मेरे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम को नहीं फॉलो किए हैं तो फॉलो कर लीजिएगा, Kishan Global Studies के नाम से चलता है, ठीक है। साथियों आपको एक बेसिक इंपॉर्टेंट बात बता दूं कि 2015 और 2000 से रिलेटेड जो 2002, 2005 में जो पूछा गया एसएससी एमटीएस बायोलॉजी का सवाल, उसका मैंने प्लेलिस्ट बना दिया और वीडियो भी बना के यूट्यूब में डाल दिया। अगर आप नहीं देखे हैं तो उसको भी देख लीजिएगा, ठीक है। देखिए नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट है बहुगुणित, बहुगुणित पॉलीपेप्टाइड किसमें परिवर्तित होने पर होती है। तो इसका करेक्ट जो आंसर होगा साथियों, यहाँ नीचे दिया गया है, इसका आंसर सी नंबर होगा, क्रोमोसोम की संख्या, सी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये एसएससी 2016 का पूछा गया सवाल है, ठीक है। जितना भी सवाल होगा साथियों एक ही वीडियो में कंप्लीट कर दिया जाएगा, इसलिए वीडियो स्किप ना करना है, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है निम्न में से कौन से कोशिकाओं को आत्मघाती बैग कहते हैं। आत्मघाती बैग जो कहते हैं साथियों हम लाइसोसोम को कहते हैं। ए नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट जो सवाल रहेगा बहुत इंपॉर्टेंट है साथियों कि निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किसने पादप उत्तक संवर्धन का कार्य आरंभ किया है? तो आरंभ जो किया साथियों हेबर लैडिंग ने किया है। करेक्ट आंसर मेरा डी हो जाएगा। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है साथियों, दांत के इनामेल का जो कब्रुरन किस कारण से होता है? तो साथियों सी नंबर होएगा पानी में उच्च मात्रा में फ्लोराइड के कारण होता है। सी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे सवाल है नेक्स्ट, नेक्स्ट है रक्त में श्वेत कणों का मुख्य परियोजना जो है वह क्या है? तो बी नंबर हो जाएगा संक्रमण के संघर्ष करना। बी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, लोहमयता एक रोग है जो श्वास के साथ निम्नलिखित में क्या अंदर लेने से होता है? तो D number sorry B number मेरा करेक्ट आंसर होगा लोह धूल को अंदर लेने से मेरा क्या होता है, लोहमयता रोग बढ़ जाता है। ठीक है, इसलिए बी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट, लौंग किससे प्राप्त होता है? लौंग जो प्राप्त होता है साथियों फूल की कली से होता है। डी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, मानव शरीर में सबसे बड़ी धमनी कौन सी है? मानव शरीर में सबसे बड़ी जो धमनी है साथियों वह है मेरा ए नंबर महाधमनी। ए नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, रक्त का रंग निम्नलिखित में किसकी उपस्थिति के कारण लाल होता है? रक्त का रंग किसकी उपस्थिति के कारण रक्त जो लाल होता है वह किसके कारण? तो हीमोग्लोबिन के कारण होता है। डी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, किस वनस्पति उद्यान में निम्नलिखित में से किस प्रकार प्रकाश की सीधा प्रभाव बिल्कुल नहीं पड़ता है? तो निषेचन, डी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, निषेचन पर नहीं पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, दर्द विरासक महरम आयोडेक्स में से किसकी गंध आती है? तो गंध जो आती है वो ए नंबर हो जाएगा, मिथाइल सेलिसिलेट का आता है। ए नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे नेक्स्ट है साथियों, सवाल है फसलों पर डीडीटी का छिड़काव पर किस प्रकार का प्रदूषण उत्पन्न होता है साथियों? तो सी नंबर होएगा मृदा तथा जल का प्रदूषण होता है जब डीडीटी का छिड़काव फसल पर किया जाता है। ठीक है, आगे सवाल के बढ़ते देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है पेनक्रियाज की कोशिका जो इंसुलिन उत्पन्न करती है क्या कहलाती है? पेनक्रियाज की जो कोशिका होती है इंसुलिन उत्पन्न करता है वह क्या कहलाता है साथियों? तो डी नंबर हो जाएगा आइसलेट्स ऑफ लेगरहैंस कहलाता है। डी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है प्रकाश संश्लेषण के दौरान उपयुक्त ऑक्सीजन कहाँ से आती है? प्रकाश संश्लेषण के दौरान जो उपयुक्त ऑक्सीजन आती है साथियों वह ए नंबर हो जाएगा, पानी से आती है। ए नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट सवाल है साथियों, और साथियों बता दें जितना भी सवाल आप देख रहे हैं टोटल के टोटल जो सवाल है वो 2016 सीजीएल का पूछा गया सवाल है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट सवाल है, ध्यान में रखिएगा और दोस्तों को जरूर से जरूर शेयर करना है, ठीक है। देखिए सवाल, सवाल है कि हृदय की जो धड़कन को उत्तेजित करने वाला हार्मोन होता है वह कौन सा हार्मोन होता है? तो थायरॉक्सिन होता है। ए नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है रक्त प्रवाह में हवा के बुलबुले का होना जीवन के लिए क्यों खतरनाक होता है? क्योंकि सी नंबर करेक्ट आंसर होगा, रक्त के प्रवाह में बाधा उत्पन्न हो जाती है इसलिए खतरनाक हो सकता है, ठीक है। तो सी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट सवाल है साथियों कि आसपास के वातावरण में पशुओं और पौधों के संबंध के अध्ययन को क्या कहते हैं? अध्ययन को पारिस्थितिकी विज्ञान कहते हैं। ए नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है निम्नलिखित में क्या प्रकाश संश्लेषण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? प्रकाश संश्लेषण में जो महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है साथियों वह निभाता है मेरा क्लोरोप्लास्ट। ए नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है हरित क्रांति का सर्वाधिक प्रभाव किसमें देखा गया है? हरित क्रांति का जो प्रभाव देखा गया है साथियों वह देखा गया है मेरा ए नंबर गेहूं में। ए नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है रेशम कीट अपने जीवन चक्र में किस चरण में वाणिज्य प्रयोग का तंतु पैदा करती है? तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, प्यूपा। सी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है मधुमक्खी के डंक में क्या होता है साथियों? तो मधुमक्खी के डंक में अम्लीय तरल होता है। ए नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए नेक्स्ट सवाल साथियों, सवाल है पौधे में जाइलिन की उपस्थिति से निम्नलिखित में से क्या होता है? पौधे में जाइलिन की उपस्थिति में जो होता है वह क्या होता है साथियों, उसको देखना है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा साथियों, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए नंबर जल का वहन होता है। ए नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा जल का वहन, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट सवाल है साथियों, इंपॉर्टेंट है सवाल है निम्नलिखित में से कौन से जीवाणु पौधे में किरीट पीटिका रोग किया जाता है? किरीट पीटिका रोग जो होता है वह किसमें होता है साथियों? तो बी नंबर हो जाएगा एग्रोबैक्टीरियम टेम्प्यूएसियम के द्वारा होता है। बी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे नेक्स्ट है यूस्टुको, यूस्टुको सॉरी यूस्टोकी, यूस्टोकी नलिका मानव शरीर के किस भाग में उपस्थित होती है? तो मानव शरीर के जो भाग है वो कान में उपस्थित होती है यूस्टोकी नलिका, ठीक है। तो इसका करेक्ट जो आंसर होगा वो बी नंबर करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल पे बढ़ते देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है मस्तिष्क का कौन सा भाग मोटर नियंत्रण में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है? तो कौन करता है? तो सेरिबेलम करता है, जिसको कहते हैं अनुमस्तिष्क। ए नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है मोबोमियन ग्रंथि किसमें उपस्थित है? मोमोमियन जो ग्रंथि उपस्थित है साथियों वह मेरा आंख में है। ए नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन पानी में घुल घुलनशील होता है? पानी में जो घुलनशील होता है विटामिन मेरा बी हो जाएगा, विटामिन बी और सी जो है वो पानी में घुल सकता है, ठीक है। नेक्स्ट है साथियों कि पृथ्वी के वातावरण में सबसे ज़्यादा पाए जाने वाला जो तत्व है वो कौन सा है? तो पान पृथ्वी के वातावरण में जो सबसे ज़्यादा पाया जाता है साथियों वह मेरा हो जाएगा नाइट्रोजन, बी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है स्पाइग्रोनोमीटर दिए गए विकल्पों में से रक्तदाब को मापता है। तो रक्तदाब को जो मापता है वो आंखों का मापता है साथियों, सॉरी आंखों का नहीं होगा, ठीक है, इसका होगा धमनियों का। बी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है एक्स किरणों के उत्सर्जन का जो प्रतिकूल प्रभाव है वह क्या है? तो मेरा आंसर हो जाएगा डी नंबर प्रकाश वैद्युत प्रभाव, डी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है सीगोम सिग्मोए सॉरी साथियों सिगोम एड कोलन किसका भाग है? तो यह भाग जो है वो बड़ी आंत का है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों मांसपेशी को हड्डी से जोड़ने वाले ऊतक को क्या कहते हैं? मांसपेशी को हड्डी से जुड़ने वाले जो ऊतक होते हैं उसको हम कहते हैं साथियों क्या कहते हैं? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा टेंडन कहते हैं। क्या कहते हैं? टेंडन, ठीक है। आगे सवाल की ओर बढ़ते देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट सवाल है कि ऐतिहासिक लेखों का जो संचरण विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत आता है? किस शाखा के अंतर्गत आता है साथियों? तो सी नंबर हो जाएगा करेक्ट आंसर, म्यूजियोलॉजी के अंतर्गत आता है। सी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है अल्फा, अल्फा अल एक प्रकार का जो है नाम वह क्या है? वह घास है। सी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है घेघा नामक रोग किसकी कमी के कारण उत्पन्न होता है? घेघा नामक जो रोग उत्पन्न होता है साथियों वह कमी जो होता है वह आयोडीन की कमी के कारण घेघा नामक रोग उत्पन्न होता है। नेक्स्ट है दूध में पाए जाने वाला मुख्य जो प्रोटीन होता है वह कौन सा प्रोटीन होता है? तो केसिन होता है। डी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है विल्स रोग, विल्स रोग में कौन सा अंग प्रभावित होता है? विल्स रोग में जो अंग प्रभावित होता है वो किडनी होता है। डी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए नेक्स्ट है साथियों सवाल है कि शहद जिसमें शक्कर की उच्च सांद्रता पाई जाती है सड़ता नहीं है, क्योंकि, क्योंकि उसमें सी नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि प्रासरणीय सामथर्य के घोल से पानी निकल जाने के कारण जीवाणु सक्रिय अवस्था में जीवित नहीं रह पाते हैं, ठीक है, जीवित जो वहाँ पे नहीं रह पाते हैं इसलिए उसमें, इसलिए उसकी खराबी नहीं होती है। सी नंबर इसका जो होगा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्राकृतिक पॉलीमर है? कौन सा पॉलीमर जो है वो प्राकृतिक है? तो स्टार्च जो है साथियों मेरा डी नंबर प्राकृतिक पॉलीमर है, डी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
आगे नेक्स्ट, नेक्स्ट जो सवाल है साथियों बहुत इंपॉर्टेंट है। सवाल है निम्नलिखित में से कौन सा स्तनधारी जानवर अंडे देते हैं? निम्नलिखित में से जो स्तनधारी जो जानवर है जो अंडा देता है, तो अंडा जो देता है साथियों वह मेरा देता है प्लेटिपस अंडा देता है। डी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, एड्स का एक विषाणु किसकी वृद्धि को प्रभावित करता है? एड्स का जो एक विषाणु होता है वह जो प्रभावित करता है साथियों वह मेरा करता है रक्त की, रक्त में जो टी कोशिका होता है उसको प्रभावित करता है। सी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे सवाल है निम्नलिखित में कौन सा नाइट्रोजनी उर्वरक नहीं है? नाइट्रोजनी जो उर्वरक नहीं है साथियों मेरा डी नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा सुपर फॉस्फेट। डी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे सवाल की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है अवयवीय स्थिति। अवयवीय स्थिति जैविक पदार्थ के जीवाणु अपघटन को क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं ए नंबर किण्वनीयकरण। ए नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है पौधों के लिए प्राथमिक पोषक तत्वों के रूप में ज्ञात तत्व कौन से हैं? तो ए नंबर हो जाएगा साथियों नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम। ए नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल है रक्त समूह ब्लड ग्रुप की खोज किसने किया था? रक्त समूह जो दिया गया है और ब्लड ग्रुप का जो खोज किया है वह साथियों लैंडस्टीनर ने किया है। सी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है मस्तिष्क में हृदय सूचना के विकोडन और व्यवस्था का जो संबंध है वो किससे है? वह संबंध है साथियों सी और डी, मतलब कनपट्टी की पाली और डी है भित्तिया की पाली, मतलब सी डी मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे सवाल की ओर बढ़ते हैं। सवाल है प्याज में खाद्य पदार्थ किस रूप में संचयित होता है? प्याज में जब खाद्य पदार्थ देता है तो संचयित किस प्रकार से होता है? तो सेल्यूलोज के माध्यम से वह संचयित हो जाता है, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है श्वेत प्लेग को आमतौर पर किस नाम से जाना जाता है? श्वेत प्लेग को किस नाम से जो जाना जाता है वह नाम है साथियों क्षय रोग के नाम से जाना जाता है, ठीक है। आगे नेक्स्ट सवाल है हृदय की धड़कन की गति निम्नलिखित में से किससे बढ़ती है? तो अनुकंपी तंत्रिका से बढ़ती है हृदय की धड़कन की गति, ठीक है। नेक्स्ट है साथियों नियासिन जो विटामिन की कॉम्प्लेक्स ग्रुप का एक विटामिन है की कमी से कौन सा रोग होता है साथियों? वह जो रोग होता है बी नंबर पेलेग्रा। कौन रोग होता है? पेलेग्रा रोग होता है। बी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है शैवाल के फैलने का क्या कारण है? शैवाल का जो फैलने का कारण होता है वो होता है सुपोषण, यूट्रोफिकेशन। क्या होता है? यूट्रोफिकेशन। सी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा सर्वाधिक दीर्घायु है? सर्वाधिक दीर्घायु जो है साथियों मेरा बी नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा, कछुआ। बी नंबर मेरा करेक्ट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा जल में घुलने का विटामिन है? जल में जो विटामिन घुलता है वह कौन कौन विटामिन है साथियों, ये देखना है। तो इसका जो आंसर रहेगा करेक्ट, इसका करेक्ट आंसर मेरा बी हो जाएगा, विटामिन सी जो है वो जल में घुल जाता है, ठीक है। आगे नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट सवाल है कि जैव प्रबलीकरण, नेक्स्ट सवाल है साथियों, सवाल है कि जैव प्रबलीकरण से क्या तात्पर्य है? जैव प्रबलीकरण से जो तात्पर्य है साथियों, इसका ए नंबर करेक्ट आंसर रहेगा, फसलों की पौष्टिकता के संवर्धन की उत्पादन पद्धति, ए नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट सवाल है, देखिए सवाल है प्रतिजीव पेनिसिलिन किससे प्राप्त होता है? प्रतिजीव पेनिसिलिन जो है वह प्राप्त होता है कवक से, सी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है डीपीसी, डीपीसी का टीका निम्नलिखित में से किस प्रकार का होता है? डीपीसी का जो टीका होता है वह डी नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा, एक संयुक्त टीका होता है, डी नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है वर्णांधता हमारे शरीर में किस कोशिका की गड़बड़ी के कारण होता है? वर्णांधता जो हमारे शरीर में होता है वह किसकी गड़बड़ी के कारण होता है, ये पूछा है। तो शंकु कोशिका के कारण, गड़बड़ी के कारण मेरा शरीर में वर्णांधता हो जाता है। किसके कारण? शंकु कोशिका के कारण, ठीक है। नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है साथियों कि जीवाश्म फॉसिल्स के अध्ययन को क्या कहते हैं? जीवाश्म फॉसिल्स के जो अध्ययन होता है उसको हम कहते हैं जीवाश्म विज्ञान। डी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है नींबू का खट्टा स्वाद किसकी मौजूदगी के कारण होता है? तो ए नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, सिट्रिक एसिड के कारण नींबू का खट्टा होना होता है, ठीक है। नेक्स्ट सवाल है, सवाल है साथियों, ध्यान से देखिएगा, सवाल इंपॉर्टेंट सवाल रहेगा, जितना भी सवाल है साथियों 2016 का पूछा गया सवाल है, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, निम्नलिखित में से क्या अलिंग सूत्रीय अव्यवस्था डोमिनेट, डोमिनेट ऑटोसोमल डिसऑर्डर है? तो डिसऑर्डर जो है वो डी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, अल्जाइमर रोग, डी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है ग्लाइकोल, ग्लाइकोल का जो प्रयोग निर्माण में क्या होता है? इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, टेरिलीन करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, ठीक है। नेक्स्ट है अनुवांशिक रूप से समान व्यक्तियों के बीच प्रत्यारोपण को क्या कहते हैं? प्रत्यारोपण को कहते हैं बी नंबर आइसोग्राफ कहते हैं, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से किस ग्रीन हाउस गैस में सर्वाधिक ऊष्मारोधी क्षमता होती है? सर्वाधिक ऊष्मारोधी जो क्षमता होती है ए नंबर हो जाएगा क्लोरो फ्लोरोकार्बन, ए नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट सवाल है मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? मानव शरीर में जो सबसे बड़ी ग्रंथि है साथियों उसका नाम क्या है ये बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर जो दिया गया है सबसे बड़ी ग्रंथि वह मेरा लीवर हो जाएगा, ए नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, मानव शरीर के किस अंग से इंसुलिन का स्राव होता है? तो अग्नाशय से साथियों इंसुलिन का स्राव होता है। ए नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, मानव शरीर में निम्नलिखित में से कौन सा आपातकालीन हार्मोन है? आपातकालीन जो हार्मोन है एड्रेनलिन हार्मोन जो है वो सी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झिल्लीदार गर्दन किसका अभिलक्षण है? झिल्लीदार गर्दन अभिलक्षण जो है वह है मेरा बी नंबर टर्नल संलक्षण का, ठीक है। आगे सवाल को बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, लेप्टोस्पायरोसिस एक रोग है जो निम्नलिखित में से किससे होता है? वह जो रोग होता है इनमें से कोई नहीं होगा, डी नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सवाल है कि हेपेटाइटिस मानव शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? हेपेटाइटिस जब किसी व्यक्ति को रोग पकड़ जाता है तो किस अंग को प्रभावित करता है साथियों, ये बताना है। ऑप्शन में दिया गया कि ए है जिगर, बी है अग्नाशय, सी है तितली, ठीक है, और डी है छोटी आंत। प्रभावित जो करता है वो जिगर को करता है साथियों, ए नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, प्रकाश संश्लेषण में कौन सा प्रकाश सबसे कम प्रभावी होता है? कौन सा प्रकाश जो है वो सबसे कम प्रभावी होता है? तो हरा प्रकाश, बी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, मछलियों के, मछलियों से प्राप्त होने वाला कॉड लीवर तेल किस विटामिन के समृद्ध होता है साथियों? तो विटामिन जो है वो मेरा बी हो जाएगा, बी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, विटामिन डी, ठीक है, मतलब बी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो मछली का तेल के लीवर से जो प्राप्त होता है वो विटामिन डी प्राप्त होता है, ठीक है। आगे सवाल देखिए, नेक्स्ट, नेक्स्ट सवाल है, ईस्ट एक है, ईस्ट जो है वो एक क्या है साथियों? ईस्ट जो है एक मेरा कवक है, बी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक संयोजक ऊतक नहीं है? संयोजक जो ऊतक नहीं है साथियों, कंकाल पेशी मेरा संयोजक ऊतक नहीं है, डी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ सामान्य मूत्र में पाया जाता है? सामान्य मूत्र में जो पाया जाता है वो कौन सा पाया जाता है? तो क्रिएटिनिन, बी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, थॉमस ग्रंथि जिन हार्मोन्स को पैदा करती है उसे क्या कहते हैं? थॉमस ग्रंथि जिन हार्मोन से पैदा होता है उसे हम क्या कहते हैं साथियों? उसे हम कहते हैं थाइमोसिन। क्या कहते हैं? थाइमोसिन। बी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, ए बी रक्त समूह में है, ए बी रक्त समूह में क्या है ये बताना है। तो ए बी रक्त समूह में क्या है साथियों? तो मेरा बी नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा, एंटीबॉडी नहीं रहते हैं ए बी रक्त समूह में। ए बी रक्त समूह जो है उसमें एंटीबॉडी नहीं रहते हैं, बी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है, ऐसा कौन सा विटामिन है जिसकी अत्यधिक मात्रा के सेवन से शरीर के वह संग-, संग्रहित हो जाते हैं और घातक प्रभाव डालते हैं? तो कौन सा विटामिन है? तो विटामिन जो है मेरा डी हो जाएगा, डी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा कि ए तथा डी।
डी नंबर मेरा करेक्ट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट है, लाइकन किन दो बीच का संबंध है? लाइकन जो है वो किन दो बीच का संबंध है साथियों? तो ए नंबर शैवाल और कवक का संबंध है, ए नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नीचे दिए गए पोषक तत्वों में से दूध को क्या बहुत अल्प मात्रा में होता है? तो मेरा करेक्ट आंसर ए हो जाएगा विटामिन सी, ए नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, काली मिर्ची का जो पौधा है वह क्या है? काली मिर्ची का पौधा है तो सी नंबर मेरा करेक्ट आंसर है, बेल तथा लता का पौधा है, सी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन कैल्शियम के अवशोषण में सहायक है? कैल्शियम के अवशोषण में जो सहायक है साथियों, बी नंबर हो जाएगा विटामिन डी, ठीक है। आगे नेक्स्ट सवाल है, निम्नलिखित में से किस विटामिन में नाइट्रोजन होती है? नाइट्रोजन जो होती है वह विटामिन बी में होता है नाइट्रोजन, ठीक है। आगे नेक्स्ट सवाल है, मृदा से संबंधित विज्ञान क्या कहलाता है? मृदा से संबंधित विज्ञान जो कहलाता है साथियों, मृदा, मृदा विज्ञान कहलाता है, ठीक है। आगे सवाल है साथियों, अगर कचरा पीने में, अगर कचरा पीने के पानी में मिल जाए तो कौन सी बीमारी फैलेगी? साथियों बीमारी जो फैलेगी वो टाइफाइड फैल जाएगी, बी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, कौन सा बैक्टीरिया निमोनिया रोग का कारण है? कौन सा बैक्टीरिया निमोनिया रोग का कारण है साथियों? तो कंकाई, बी नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक सर्वदाता का जो ब्लड ग्रुप होता है वह क्या होता है? सर्वदाता का जो ब्लड ग्रुप होता है वह डी नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा। डी जो करेक्ट हो जाएगा, ओ, ओ मेरा क्या है वो सर्वदाता ग्रुप है, डी नंबर मेरा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट है, सिम्बियोटिक कीटाणुओं जो वातावरणीय नाइट्रोजन के स्थिरीकरण के लिए उत्तरदायी है किसमें पाया जाता है? पाया जो जाता है साथियों वह किसमें पाया जाता है? मेरा करेक्ट आंसर ए है, मटर में पाया जाता है, ए नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल है कि मुख्यतः पश्चिमी देशों में जो बच्चे सूर्य की धूप कम प्राप्त कर पाते हैं वह किससे ग्रसित हो जाते हैं साथियों? वह ग्रसित रिकेटस बीमारी से हो जाते हैं। ए नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, जल उपचार संयंत्र में क्लोराइमाइन, क्लोराइमाइन के प्रयोग से क्या सुनिश्चित किया जाता है साथियों? तो सी नंबर हो जाएगा विसंक्रमण को सुनिश्चित किया जाता है, सी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, एक सर्वदाता ब्लड ग्रुप क्या होता है? एक सर्वदाता जो ब्लड ग्रुप होता है, D number correct answer O correct हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट सवाल है कि वर्णद व्यक्ति किन रंगों में भेद नहीं रखता है? किन रंगों में जो भेद नहीं कर पाता है वह कौन सा रंग है साथियों? तो बी नंबर हो जाएगा लाल और हरी। बी नंबर जो है मेरा वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, कौन सा रासायनिक यौगिक अनिवार्यतः सभी विषाणु में पाया जाता है? तो प्रोटीन जो है सभी अनिवार्यतः विषाणुओं में पाया जाता है। ए नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, वायु प्रदूषण सूचक के रूप में निम्नलिखित में से कौन काम आता है? कौन काम आता है? तो लाइकेन जो है वो काम में आ जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है, आमाशय में एंजाइम प्रोटीन को पचाने के मदद जो करता है वो कौन करता है पचाने का मदद? तो पेप्सिन करता है। बी नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, किण्वन एक प्रकार की क्या है? किण्वन जो एक प्रकार की है साथियों वह है अवायवीय श्वसन है। बी नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सहचर कोशिकाएं निम्नलिखित में से सिर्फ किसमें पाया जाता है? तो एंजियोस्पर्म में पाया जाता है। सी नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, अश्रु ग्रंथि कहाँ स्थित होती है? अश्रु ग्रंथि जो स्थित होती है साथियों वह नेत्र गुहा में होता है। सी नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, प्रेरक कोशिकल सॉरी प्रेरक कौशल मस्तिष्क, प्रेरक कौशल मस्तिष्क में कौन सा भाग के साथ संबंधित है? कौन से भाग के साथ संबंधित है साथियों? तो इसका जो आंसर होगा मेरा ए नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ललाट भाग ए नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट सवाल है कि प्रोटोजोआ का अलावा कौन सा एंजाइम प्राणी जगत के सभी सदस्यों में मौजूद होता है? तो डी नंबर हो जाएगा एमिलेस, डी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, मक्खन कोलाइड कब बनते हैं? मक्खन कोलाइड जो बनते हैं सी नंबर मेरा करेक्ट आंसर होगा, जब वसा की गुलिकाएं पानी में छितरा जाता है तब क्या बनता है? मक्खन कोलाइड बन जाता है, ठीक है। तो सी नंबर जो है मेरा वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, ओजोन परत के क्षरण के कारण क्या होता है? ओजोन परत के क्षरण के कारण जो होता है वह त्वचा कैंसर होता है। बी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसमें खुला नाड़ी संबंधित तंत्र होता है? तो कॉकरोच में होता है। ए नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस रंग द्रव्य की उपस्थिति के कारण मानव के मल का रंग जो है वो पीला होता है? तो डी नंबर हो जाएगा यूरोबिलिन, डी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है साथियों, एजोला के लिए मृदा उर्वरता को बढ़ाता है, तो कौन बढ़ाता है? तो डी नंबर चावल की खेती बढ़ाता है। डी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, कार्बन मोनो प्रदूषक क्यों है? तो इसका आंसर ए नंबर हो जाएगा, यह हीमोग्लोबिन के साथ अभिक्रिया करता है। कार्बन मोनोऑक्साइड प्रदूषक क्यों है? तो यह हीमोग्लोबिन के साथ अभिक्रिया करता है, ठीक है। नेक्स्ट है साथियों, एस्परजिलस लैंगिक जनन अंग जो है वो कौन से हैं? तो डी नंबर हो जाएगा पुधानी और एस्कोधानी, ठीक है। तो डी नंबर जो है मेरा वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, एक्सरे के संबंध में निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा सही नहीं है? सही जो नहीं है साथियों, ए नंबर इनमें से कम वेदन क्षमता वाला सही नहीं है, ये गलत है, ठीक है। तो ए नंबर जो है मेरा वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसमें पौधे में खाद्य पदार्थ और अन्य स्रोत का वाहन होता है? तो इसका आंसर जो होगा करेक्ट बी नंबर होएगा फ्लोएम पोहवाहा, बी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, मानव मस्तिष्क की कौन सी पाली श्रवण से संबंधित है? तो सी नंबर शंख पाली श्रवण से संबंधित है, ठीक है। नेक्स्ट है साथियों कि स्तनधारियों में उत्सर्जन का एक महत्वपूर्ण कार्य निम्नलिखित में से कौन सा अवयव है? तो बी नंबर गुर्दे वृक्क, बी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, द्वितीयक हरित क्रांति का उद्देश्य निम्नलिखित में से किस कृषि के उत्पाद की वृद्धि से संबंधित है? तो सी नंबर हो जाएगा अंतर्वृष्ट वृद्धि, सी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, जीका वायरस का जो वाहक कौन सा मच्छर है जीका वायरस का? तो इसका आंसर हो जाएगा B number Aedes, B number मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, जड़ आवरण किससे प्राप्त होता है? जड़ आवरण जो प्राप्त होता है साथियों बी नंबर कैलीपेट्रोजन से होता है, बी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, गुणसूत्र की आकृति विज्ञान की अच्छी तरह से अध्ययन किससे किया जा सकता है? तो सी नंबर हो जाएगा मध्य अवस्था में किया जाता है, सी नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस पाचन अंग में अम्ल होता है? किस पाचन अंग में अम्ल होता है? तो आमाशय में होता है, ए नंबर करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है, सिलिका जेल क्या है? सिलिका जेल जो है साथियों वह सुखाने वाला पदार्थ है, सी नंबर मेरा करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है, जैव उर्वरक नाइट्रोजन को निम्नलिखित में से किसमें परिवर्तित करते हैं? परिवर्तित किसमें करते हैं? तो इसका आंसर बी हो जाएगा, अमोनिया में परिवर्तित करते हैं, बी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, नर मच्छर अपना भोजन कहाँ ग्रहण करते हैं? अपना भोजन जो नर मच्छर ग्रहण करता है साथियों वह करता है पौधे के रस में, सी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट सवाल है कि पोलियो, पोलियो किस कारण से होता है? पोलियो जो होता है साथियों वह होता है विषाणु के कारण पोलियो बीमारी, तो बी नंबर मेरा जो है वह करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है, जैव पुष्टिकरण तकनीक में पादप प्रजनक किससे दूर करने के लिए प्रजनन है? तकनीक का प्रयोग किया जाता है, किससे दूर करने के लिए जो प्रजनन तकनीक का प्रयोग किया जाता है वह कौन सा है? तो सी नंबर हो जाएगा सूक्ष्म पोषकों और विटामिनों की कमी से, सी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, आलू क्या है? तो साथियों आलू जो एक प्रकार का क्या है वो डंठल है, बी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, रक्तोत्पत्ति कहाँ होती है? रक्तोत्पत्ति जो होती है वह होता है साथियों अस्थि मज्जा में। डी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, कौन सा हार्मोन रक्त में शर्करा की मात्रा नियंत्रण करता है? शर्करा का जो मात्रा नियंत्रण करता है वो इंसुलिन करता है। डी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि पेलाग्रा, पेलाग्रा और स्कर्वी क्रमशः कौन से विटामिन की कमी के कारण होता है? तो विटामिन जो होता है साथियों बी हो जाएगा, विटामिन बी ट्वेल्व और विटामिन सी के कारण होता है। आगे नेक्स्ट है, रक्त में आरबीसी को बढ़ने के, बढ़ने से कौन सी अस्थि बन जाती है? कौन सी स्थिति बन जाती है साथियों? रक्त में आरबीसी के बढ़ने से कौन सी स्थिति बन जाती है? स्थिति तो बनती है साथियों वो पॉलीसाइथोमियस, क्या बनती है? पॉलीसाइथोमिया, क्या बनता है? पॉलीसाइथोमिया बनता है। तो सी नंबर जो है मेरा वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे नेक्स्ट सवाल है, सवाल है कि प्रकाश संश्लेषण के दौरान ऑक्सीजन किस कारण अब विमोचित होती है? ऑक्सीजन जो विमोचित होती है वह किस कारण से हो जाती है साथियों? तो बी नंबर हो जाएगा जल का प्रकाश अपघटन, बी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, फॉर्मिक एसिड किसके द्वारा उत्पन्न होता है? फॉर्मिक एसिड जो प्राप्त होता है साथियों तो लाल चींटी द्वारा फॉर्मिक एसिड प्राप्त होता है। तो सी नंबर जो है मेरा वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। साथियों ये 2016 सीजीएल का टोटल बायोलॉजी का सवाल था जो पूछा गया था 16 में, ठीक है। तो टोटल जो सवाल था साथियों वह था एक सौ उनतीस, ठीक है। तो टोटल जो है वो कंप्लीट हो गया, ठीक है। तो आपने वीडियो शुरू से अंत तक देखा, थैंक्स, ठीक है। और कल फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।